तो चलिए आज हम PYTHAGORAS THEOREM सीखेंगे। तो PYTHAGORAS THEOREM में कैसे करना है और कब PYTHAGORAS THEOREM यूजफुल होगा तो आज हम ये सीखेंगे। तो PYTHAGORAS THEOREM में कभी कभी भी ये एंगल 90 डिग्री का फॉर्म होना चाहिए। जब ट्रायंगल ये 90 डिग्री से फॉर्म होगा तभी आपको PYTHAGORAS THEOREM यूजफुल यूज कर सकते हैं। तो पाइथागोरस का थ्योरम है A square equal to B square plus C square, और ये दोनों हो गए पाइथागोरस, इसके ये दोनों ट्रायंगल के साइड हो गए ए और बी, अपन नाम दे देंगे ए बी और सी। तो A B plus B C ये दोनों साइड हो गए, और ए सी मतलब ए सी का स्क्वायर निकालना है तो ए सी हो गई उसकी हाइपोटेनियस। तो अपने को करना ये है कि ए सी का स्क्वायर लेना है, तो एक्स का स्क्वायर इक्वल्स टू ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर। तो ट्वेल्व का स्क्वायर अब मैंने बहुत ही बार स्क्वायर रूट के, अ, इसमें सिखाया है आपने को कि ट्वेल्व का स्क्वायर कैसे निकाले। तो आप ये स्क्वायर्स निकालना भी पिछले वीडियो से देख सकते हैं कि स्क्वायर्स कैसे निकालना है। तो इसका स्क्वायर होगा 144 और इसका स्क्वायर होगा 25, और इन दोनों को मिला के five plus four nine, four plus two six और वन यहाँ पे, तो x square is equal to one six nine. तो हम सबको पता है कि 169 ये स्क्वायर किसका है, तो 169 ये स्क्वायर 13 का है, तो 13 हो गया आपका आंसर, ये हो गया आपकी हाइपोटेनियस। तो ऐसे ही ट्रिक्स के लिए और ऐसे ही क्वेश्चंस के लिए हमें फॉलो कीजिए, और आपको क्वेश्चंस आ रहे नहीं होंगे तो ये कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। Thank you.